जो गलतियां इन्होंने करी पहले ट्रांसप्लांटेशन के वक्त वो भी आपको बताने वाले हैं, ताकि अगर आप ट्रांसप्लांटेशन करवाओ तो आप ये गलती कभी मत करो, वरना आपको दूसरी बार ट्रांसप्लांटेशन करवाना पड़ेगा। Hey guys, welcome back to this channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही ज़्यादा बेटर होंगे। आज की इस वीडियो में जिन पेशेंट का केस हम डिस्कस करने वाले हैं, आज की वीडियो में जो पेशेंट का रिजल्ट आपको शो करने वाला है, इनका दूसरी बार ट्रांसप्लांटेशन हुआ था। पहले जो इनका ट्रांसप्लांटेशन हुआ था वहाँ पे इनके रिजल्ट इतने अच्छे नहीं आए थे। काफ़ी पेशेंट के साथ ऐसा होता है, वो जब पहली बार ट्रांसप्लांटेशन करवाते हैं तो उनको ज़्यादा नॉलेज नहीं होती और वो बहुत चांसेस ऐसे होते हैं अपना ट्रांसप्लांटेशन ख़राब करवा लेते हैं। सेम इनके पेशेंट के केस में भी हुआ था, इनका ट्रांसप्लांटेशन का रिजल्ट उतना अच्छा नहीं आया था जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे और ऑब्वियसली इनको दूसरी बार ट्रांसप्लांटेशन करवाना पड़ा। तो आज की वीडियो में हम उनका सेकंड टाइम का ट्रांसप्लांटेशन का रिजल्ट आपके सामने शो करने वाले हैं। फर्स्ट ट्रांसप्लांटेशन के बाद की जो कंडीशन थी वो भी आपको दिखाने वाले हैं, जो गलतियां इन्होंने करी पहले ट्रांसप्लांटेशन के वक्त वो भी आपको बताने वाले हैं, ताकि अगर आप ट्रांसप्लांटेशन करवाओ, फर्स्ट टाइम आप ट्रांसप्लांटेशन करवाओ तो आप ये गलती कभी मत करो, वरना आपको दूसरी बार ट्रांसप्लांटेशन करवाना पड़ेगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिएगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। लेकिन सबसे पहले अगर आप हेयर ट्रांसप्लांटेशन करवाना चाहते हो और आप कंफ्यूज हो, आपको कितने ग्राफ्ट लगेंगे, आपको ट्रांसप्लांटेशन का खर्चा कितना आएगा, आपको ट्रांसप्लांटेशन करवाना चाहिए कि नहीं, और आप भी क्लिनिक से सर्च कर रहे हो तो आप हमारी वेबसाइट www.besthairhelp.com पर विजिट कर सकते हो। वहाँ पे आपको ट्रांसप्लांट से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप भी अपना ट्रांसप्लांटेशन सक्सेसफुली करवा पाओगे, जैसे कि काफ़ी लोग करवा चुके हैं। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वेबसाइट का, आप वहाँ पे जाके हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
अगर हम बात करें बिफोर the surgery की, जो कि रिजल्ट है पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन का, यहाँ पे देखिए तीन इंपॉर्टेंट बातें ऐसी हैं जो कि नोट करने वाली है। नंबर 1, इनका अगर बॉल्डनेस की तरफ हम ध्यान दें, इनकी कंडीशन की तरफ ध्यान दें, तो इनके सिर्फ बैक एरिया में ही बॉल्डनेस आई है। मतलब क्या रीज़न है कि इनकी जो बॉल्डनेस है वो बैक एरिया में आई है। आपने हमारी ऑलरेडी काफ़ी केस स्टडीज़ देखी होगी जिसमें जो बॉल्डनेस का पैटर्न होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है, लेकिन ये पैटर्न थोड़ा डिफरेंट दिख रहा है। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है कि इनका ट्रांसप्लांटेशन अगर फेल हुआ है तो क्या रीजंस थे जिस वजह से ये ट्रांसप्लांटेशन फेल हुआ है। और तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्या इस ट्रांसप्लांटेशन के रिजल्ट को एक फेल्ड हेयर ट्रांसप्लांटेशन रिजल्ट कहना सही रहेगा कि नहीं। मतलब अगर आपका ट्रांसप्लांटेशन का रिजल्ट ऐसा आ जाता है, सपोज आप ट्रांसप्लांटेशन करवा लो और आपका रिजल्ट ऐसा आ जाता है 6 से 8 महीने बाद, तो क्या डॉक्टर को जिम्मेदार ठहराना सही रहेगा कि नहीं। अगर आप अपने डॉक्टर के पास वापस जाते हो, उनको ये रिजल्ट दिखाते हो, तो क्या फ्री में डॉक्टर को इसको ठीक करना चाहिए कि नहीं। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो ध्यान में रखने वाली है। अभी जो सबसे पहले हम पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं वो है नंबर 1 पॉइंट। बाकी के जो 2 पॉइंट है वो आगे जाके वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक एक करके। तो जो नंबर 1 पॉइंट है जो मैंने आपको बताया था कि इन पेशेंट के सिर्फ बैक एरिया में बॉल्डनेस क्यों आई है, इनका पैटर्न थोड़ा डिफरेंट क्यों है। जैसा कि वीडियो का टाइटल है, इनका ट्रांसप्लांटेशन फेल्ड हुआ है। जी हाँ, जब इन्होंने कॉन्टैक्ट किया था तो ये ऑलरेडी एक ट्रांसप्लांटेशन करवा चुके थे 1 से 1.5 साल पहले, इनका ट्रांसप्लांटेशन का रिजल्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग तो नहीं कहूँगा, काफ़ी अट्रैक्टिव भी नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़ा बहुत फेल टाइप का आप कह सकते हो। अभी जो इनकी कंडीशन थी जब इन्होंने कॉन्टैक्ट किया था, तो इनके जो बॉल्डनेस आपको दिख रही है, जो एरिया आपको बिल्कुल खाली लग रहा है पीछे वाला, वहाँ पे एक टाइम पे बहुत घने बाल हुआ करते थे। और इनफैक्ट जहाँ आपको बाल दिखाई दे रहे हैं, जहाँ आपको हेयर आपको दिख रहे हैं फ्रंटल एरिया में, वहाँ पर इनका बॉल्डनेस हुआ करता था फर्स्ट हेयर ट्रांसप्लांटेशन से पहले। तो इन्होंने जब ट्रांसप्लांटेशन करवाया, फ्रंटल एरिया में ट्रांसप्लांटेशन करवाया, अराउंड 2000 ग्राफ्ट्स इनके लगे थे फ्रंटल एरिया में। पीछे वाले एरिया में जहां इनके बाल हुआ करते थे वहां धीरे धीरे करके बाल झड़ने लगे और आप देख सकते हैं अभी की कंडीशन पूरे ऑलमोस्ट झड़ चुके हैं। मतलब ये बॉल्डनेस काफ़ी ज़्यादा इनका पीछे वाले एरिया में आ चुका है और बहुत वियर्ड लुक लगता है ऑब्वियसली। अब देखिए डोनर एरिया की बात करें तो बिल्कुल एक एवरेज डोनर एरिया है, ज़्यादा अच्छा डोनर एरिया नहीं रह गया है। ऑब्वियसली पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन से पहले हो सकता है इनका बहुत अच्छा डोनर एरिया रहा हो, लेकिन अभी की कंडीशन देखें तो डोनर एरिया बिल्कुल एक मॉडरेट है। तो अभी जो डॉक्टर के लिए टास्क ये था कि इनकी जो बॉल्डनेस है पीछे वाला एरिया काफ़ी ज़्यादा बड़ा एरिया है, कैसे ग्राफ्ट्स का प्लेसमेंट करा जाए, कैसे ग्राफ्ट का एक्सट्रैक्शन किया जाए कि जितने ग्राफ्ट्स इनके पास अवेलेबल है उन ग्राफ्ट से पूरा बॉल्डनेस कवर किया जाए, जो कि बहुत अच्छे तरीके से डॉक्टर्स ने किया भी। अब अगर हम बात करें आफ्टर the transplantation की, तो आप कंडीशन देख सकते हैं पीछे वाला एरिया जहां बॉल्डनेस आ गया था पहले ट्रांसप्लांटेशन के बाद, वो एरिया पूरा का पूरा कवर कर दिया है। पूरी कोशिश करी है कि अच्छे से कवर हो जाए। आप देख सकते हैं स्प्रेडिंग में ग्राफ्ट लगाए गए हैं, बहुत अच्छी तरीके से ग्राफ्ट का प्लेसमेंट हुआ है, कोशिश करी गई है पूरा का पूरा एरिया कवर हो जाए और ऑलमोस्ट एरिया कवर हो चुका है। फ्रंटल हेयर लाइन दोबारा से बनाई गई है, जबकि आप सभी को पता है पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन में बना दी गई थी और इनके ऑलरेडी हेयर थे फ्रंटल हेयर लाइन में, लेकिन दोबारा से बनाई गई है। अब ये क्यों बनाई गई है ये आगे जाके वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। सबसे बेस्ट पार्ट इनकी सर्जरी का, इनका बियर्ड का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया गया है, जबकि आप सभी को पता है पहले ट्रांसप्लांटेशन का ऑलरेडी हो चुका था, डोनर एरिया से 2000 प्लस ग्राफ्ट्स ऑलरेडी निकल चुके थे, फिर भी इनके सेकंड सेशन में बियर्ड का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसका सिंपली मतलब है कि डॉक्टर ने बहुत अच्छी तरीके से एक्सट्रैक्शन किया है कि इनके सिर्फ पीछे वाले एरिया से इतने अच्छे से ग्राफ्ट्स निकाले गए हैं कि पूरा का पूरा एरिया कवर हो जाए, मतलब बियर्ड की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, जबकि इनका डोनर एरिया ऑलरेडी एक बार यूज़ हो चुका था। सो ये चीज़ डॉक्टर की बहुत ज़्यादा अच्छी थी। अगर हम बात करें क्राउन एरिया की, आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से क्राउन को कवर किया गया है। आप सभी को पता है क्राउन एरिया का रिजल्ट जो होता है वो फ्रंटल हेयर लाइन से हमेशा थोड़ा बहुत कम ही होता है। अब अगर हम बात करें टेम्पल्स की, तो इन पेशेंट के केस में आप देख सकते हैं इनके टेम्पल्स बिल्कुल नहीं बनाए गए क्योंकि इनको ज़रूरत ही नहीं थी। काफ़ी पेशेंट बहस करने लगते हैं डॉक्टर से कि मुझे टेम्पल्स चाहिए, बहुत अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन लेके डॉक्टर के पास आ जाते हैं पेशेंट्स और बहस करने लगते हैं कि हमें टेम्पल्स चाहिए, जबकि उनको ज़रूरत ही नहीं होती। देखिए अगर आपको टेम्पल क्रिएशन की ज़रूरत होगी तो डॉक्टर डेफिनेटली बनाएंगे, लेकिन अगर आपको ज़रूरत है ही नहीं तो डॉक्टर आपका टेम्पल क्रिएशन करेगा ही नहीं, आपको बहस करके कुछ भी नहीं मिलने वाला इस केस में। अब अगर हम बात करें आफ्टर 1 मंथ की ट्रांसप्लांटेशन से 1 महीने बाद की, तो आप देख सकते हैं सबसे पहले तो शेडिंग फेज चल रहा है। ऑब्वियसली ट्रांसप्लांटेशन के बाद आपको सभी को पता है शेडिंग फेज आता है, जिसमें आपके जो ट्रांसप्लांटेड हेयर होते हैं वो झड़ जाते हैं, धीरे धीरे करके वो ग्रो होने लगते हैं। दूसरी बात जो नोटिस करने वाली ये है कि डेंसिटी अगर हम पीछे के एरिया की देखें तो आपको काफ़ी ज़्यादा कम लग रही होगी एज़ कम्पेयर टू आगे के एरिया की, because आपको पता है ट्रांसप्लांटेशन से पहले पीछे वाले एरिया बिल्कुल खाली था, लेकिन अगर हम आगे वाले एरिया की बात करें तो वहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बाल थे। तो हुआ क्या, जब ट्रांसप्लांटेशन हुआ उसके बाद जब शेडिंग फेज आया तो पीछे वाले बाल जितने भी थे वो ट्रांसप्लांटेड हेयर थे, वो सारे झड़ गए। लेकिन अगर हम बात करें आगे की तो वहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा बाल थे ट्रांसप्लांटेशन से पहले, जो कि अभी आपको बचे हुए दिखाई दे रहे होंगे, जबकि आगे वाले एरिया में भी जो नए ग्राफ्ट लगाए गए थे वो झड़ चुके हैं। लेकिन अगर डेंसिटी की बात करें तो आगे और पीछे की आपको डिफरेंस दिख रही होगी। इसका सिंपल रीज़न ये है क्योंकि आगे पहले से बाल थे। अगर हम बात करें डोनर एरिया के बारे में, ट्रांसप्लांटेशन के सिर्फ 1 महीना हुआ है और आप डोनर एरिया देखिए ऑलमोस्ट हील हो चुका है। देखिए मैक्सिमम नंबर ऑफ पेशेंट जो ट्रांसप्लांटेशन करवाते हैं उनका डोनर एरिया कम से कम 1.5 से 2 महीने में हील होता है, लेकिन इन पेशेंट के केस में ये बहुत एक सरप्राइजिंग पॉइंट था कि इनका डोनर एरिया 1 मंथ में ही ऑलमोस्ट हील हो चुका है। आप देखिए, जबकि इनके डोनर एरिया से 2 बार एक्सट्रैक्शन हुआ था, फिर भी इनका डोनर एरिया इतनी जल्दी हील हो गया। अब चलिए बढ़ते हैं आफ्टर 3 मंथ के रिजल्ट की तरफ। 3 महीने बाद की जो इनकी कंडीशन है आप देख सकते हैं, ऑब्वियसली ग्रोथ आपको दिखाई दे रही होगी। अगर हम कंपेयर करें 1 महीने बाद की कंडीशन को 3 महीने बाद की कंडीशन से, तो आपको ऑब्वियसली 3 महीने के बाद की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा बेहतर लग रही होगी। इसका सिंपल सा रीज़न है, जो ट्रांसप्लांटेशन बाल झड़े थे, जो शेडिंग फेज में आपके बाल झड़े थे, वो ग्रो होने लगे हैं इन पेशेंट के केस में। तो अब बात करते हैं हम पॉइंट नंबर 2 के बारे में, जो हमने वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि क्यों इनके पीछे वाले बाल सारे के सारे झड़ गए ट्रांसप्लांटेशन से सिर्फ 1.5 साल के बाद। अब देखिए, जैसे आपने फोटोज़ में भी देखा था सर्जरी से पहले कि इनका पीछे वाला एरिया पूरा खाली हो चुका था, आगे कुछ कुछ बाल थे इनके जो कि ट्रांसप्लांटेड हेयर थे। ऑब्वियसली जो फर्स्ट ट्रांसप्लांटेशन हुआ था उसके जो बाल थे वो अभी तक मौजूद थे, लेकिन जो पीछे वाला एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा झड़ चुका था। अब इसके रीज़न की अगर हम बात करें तो देखिए, इसका एक बहुत सिंपल सा रीज़न है। 99% चांसेस हैं जब इन्होंने ट्रांसप्लांटेशन करवाया होगा तो इनका जो हेयर फॉल होगा वो काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेसिव होगा। प्रोग्रेसिव से मेरा क्या मतलब, एक होता है नॉर्मल हेयर लॉस, एक होता है प्रोग्रेसिव हेयर लॉस। अब प्रोग्रेसिव हेयर लॉस में क्या होता है, आपके जो बाल के झड़ने की जो रफ्तार होती है, जो बालों के झड़ने की स्पीड होती है, काफ़ी ज़्यादा होती है। मतलब आप दिन में 200, 200, 250, 250 बाल आपको झड़ते हुए दिखाई दे सकते हैं, जो कि प्रोग्रेसिव हेयर फॉल होता है। अब देखिए, आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर आपका प्रोग्रेसिव हेयर लॉस है तो आपको ट्रांसप्लांटेशन करवाना ही नहीं चाहिए। सपोज आप थर्ड ग्रेड के बॉल्डनेस के पेशेंट हो और आपका प्रोग्रेसिव हेयर फॉल है तो आपको ट्रांसप्लांटेशन नहीं करवाना चाहिए, डॉक्टर आपको रिकमेंड क्यों कर रहे हैं? देखिए, इसके पीछे एक सिंपल रीज़न होता है। आप बिल्कुल ट्रांसप्लांटेशन करवा सकते हो अगर आपका हेयर लॉस प्रोग्रेशन में है, लेकिन उसके बाद आपको करना क्या पड़ेगा, आपको कुछ मेडिकेशन फॉलो करनी पड़ेगी ताकि जो आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर होंगे वो तो मेंटेन रहेंगे रहेंगे, उनको मेडिसिन से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जो आपके एग्जिस्टिंग हेयर होंगे वो मेडिसिन की वजह से रुक जाएंगे और आपका लुक वियर्ड नहीं होगा इन फ्यूचर। इन पेशेंट ने 99% चांसेस है ये गलती की होगी, इन्होंने अपनी मेडिसिन को कंटिन्यू नहीं रखा होगा, जिस वजह से इनका जो एग्जिस्टिंग हेयर थे वो काफ़ी ज़्यादा झड़ चुके थे। आप कंडीशन देख सकते थे इनकी ट्रांसप्लांटेशन से पहले की कितना ज़्यादा वियर्ड हो चुकी थी। सो कभी भी अगर आप ट्रांसप्लांटेशन करवाते हो और आपका हेयर लॉस प्रोग्रेशन में है तो प्लीज़ आप मेडिसिन को कंटिन्यू रखिए जो डॉक्टर ने आपको रिकमेंड की है। आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर तो नहीं झड़ेंगे ऑब्वियसली, लेकिन जो आपके एग्जिस्टिंग हेयर होंगे वो झड़ सकते हैं अगर आप मेडिसिन कंटिन्यू ना रखो। तो हमेशा आपको इस बात का ध्यान रखना है। अगर हम बात करें आफ्टर 5 मंथ्स की, ट्रांसप्लांटेशन से 5 महीने बाद की, तो आप देख सकते हैं कंडीशन बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। मतलब आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग डेंसिटी आई है इनकी, ग्रोथ अब ईजिली विजिबल है। जो एरिया एक टाइम पे बॉल्ड हुआ करता था ट्रांसप्लांटेशन के बाद, जो मैंने आपको दिखाया था, वो एरिया ऑलमोस्ट कवर हो चुका है। ऑल्दो ये जो रिजल्ट है ये सिर्फ 50 to 60% है, अभी और रिजल्ट आना बाकी है, लेकिन उस हिसाब से भी बहुत बेहतर इनका रिजल्ट आया है सिर्फ 5 महीने में। ये बहुत अनएक्सपेक्टेड है। अब आप हेयर लाइन की बात करें तो मैंने आपको इनिशियली बताया था हेयर लाइन इनकी दोबारे से बनाई गई, रिकंस्ट्रक्ट की गई। इसके पीछे रीज़न ये था कि देखिए जब इन्होंने ट्रांसप्लांटेशन करवाया था फर्स्ट टाइम तो इनका फ्रंटल एरिया में ट्रांसप्लांटेशन हुआ था, लेकिन अगर हम बात करें पहले ट्रांसप्लांटेशन के एक साल बाद की तो इनके ऑल्दो फ्रंटल एरिया में ग्राफ्ट्स बचे हुए थे, लेकिन जो हेयर लाइन का पैटर्न था वो पूरा डिस्टर्ब हो चुका था। हेयर लाइन उतनी अच्छी नहीं लग रही थी, इनफैक्ट बहुत ज़्यादा गैप डेवलप हो गए थे। इस वजह से इनको हेयर लाइन दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट की गई और आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से इनकी हेयर लाइन आई है, बहुत ही अमेजिंग लग रही है हेयर लाइन, काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लग रही है। क्राउन एरिया की बात करें तो देखिए क्राउन एरिया बहुत अच्छे तरीके से हील हो रहा है। ऑल्दो क्राउन एरिया का जो रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा लेट आता है as compare to frontal area, लेकिन इनका रिजल्ट क्राउन एरिया का बहुत अच्छा है। आप देख सकते हैं पहले क्राउन एरिया इनका ऑलमोस्ट खाली हो चुका था, लेकिन अब आप देखें तो ऑलमोस्ट कवर हो चुका है। अभी ये टाइम के साथ इनकी डेंसिटी और बढ़ेगी, आगे जाके वीडियो में आप देखोगे क्राउन और ज़्यादा अच्छी तरीके से कवर हो जाएगा। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, thank you so much. लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे और इन फ्यूचर हम कोई भी वीडियो डालते हैं ट्रांसप्लांट से रिलेटेड, आपको नहीं पता लगेगा। मैं नहीं चाहता आपका ट्रांसप्लांटेशन भी फेल हो। बिलीव मी, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया आपको खुद नहीं पता चलेगा कितने कम टाइम में आप ट्रांसप्लांट से रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जान जाओगे और आपके साथ कभी भी ट्रांसप्लांटेशन फेलियर केसेस नहीं होगा। हमें काफ़ी लोग कांटेक्ट करके बताते हैं कि आपके चैनल से जुड़ के हमें हेयर ट्रांसप्लांटेशन के फंडामेंटल्स अच्छे से पता लग गए एंड काफ़ी लोगों ने अपना ट्रांसप्लांटेशन सक्सेसफुली करवाया भी है बेस्ट हेल्प के थ्रू। तो अभी के अभी हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए एंड हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाइए। अब अगर हम बात करें आफ्टर 10 मंथ्स की ट्रांसप्लांटेशन से ऑलमोस्ट एक साल बाद की, जो इनका सेकंड ट्रांसप्लांटेशन हुआ था उसके एक साल बाद की, तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अनबिलीवेबल इनका रिजल्ट आया है। मतलब जो इन्होंने एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा बेहतरीन इनका रिजल्ट आया। आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग डेंसिटी लग रही है।
फ्रंटल हेयरलाइन की जो कंडीशन है, आप अगर कंपेयर करोगे पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन के बाद से इस हेयर ट्रांसप्लांटेशन के बाद की, तो आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क लग रहा होगा। बहुत ही अमेजिंग इनकी फ्रंटल हेयरलाइन आई है। सिंगल हेयर फॉलिकल का इस्तेमाल किया गया था फ्रंटल हेयरलाइन में, प्रॉपर एंगुलेशन रखे गए थे। टेम्पल क्रिएशन इनका बिल्कुल भी नहीं हुआ था, जिस वजह से आप देख सकते हैं अभी कोई देख के इनको बोलेगा नहीं इनके टेम्पल रिसीड हो गए हैं। टेम्पल क्रिएशन इसीलिए नहीं किया गया क्योंकि इनके ऑलरेडी टेम्पल्स बहुत अच्छे थे। अब अगर हम बात करें तीसरे पॉइंट के बारे में कि क्या इनका ट्रांसप्लांटेशन एक फेल्ड ट्रांसप्लांटेशन था, क्या अगर आपका ऐसा रिजल्ट आए तो सर्जन को आपका रिपेयर केस फ्री में करके देना चाहिए कि नहीं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ फेल हेयर ट्रांसप्लांटेशन होता क्या है बेसिकली। अगर हम बात करें इनके पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन की, तो ऑब्वियसली इनका पहले हेयर ट्रांसप्लांटेशन में क्या हुआ था, इनकी फ्रंटल हेयर लाइन बनाई गई थी। फ्रंटल एरिया में इनका अराउंड 2000 प्लस ग्राफ्ट्स लगाए गए थे, जो कि बिल्कुल ठीक बात है, कोई गलत बात नहीं है। और इनका जो उसके बाद एक साल बाद की कंडीशन हुई, उसमें इनके पूरे पीछे वाले बाल झड़ चुके थे, जिसमें डॉक्टर की कोई गलती नहीं है ऑब्वियसली आप कह सकते हो, क्योंकि इन्होंने हो सकता है प्रॉपर मेडिकेशन फॉलो नहीं करी, वो एग्जिस्टिंग बाल झड़े, ऑब्वियसली ट्रांसप्लांटेड बाल तो झड़े ही नहीं। लेकिन अगर हम बात करें ट्रांसप्लांटेड बालों के बारे में भी, तो यहाँ पे गलती ये थी कि इनके ट्रांसप्लांटेड बाल भी काफ़ी ज़्यादा झड़ चुके थे। मैं ये नहीं कहूँगा इनका फ्रंटल एरिया बिल्कुल बेहतरीन था, जहाँ इनका फर्स्ट हेयर ट्रांसप्लांटेशन हुआ था जिस एरिया में, मैं ये नहीं कहूँगा वो एरिया बिल्कुल प्रॉपर था, क्योंकि जब इन्होंने कॉन्टैक्ट किया था तो इनका फ्रंटल एरिया में भी काफ़ी ज़्यादा हेयर लॉस हो चुका था। जब इन्होंने बताया कि मेरा यहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन हुआ है तो देखा तो ऑब्वियसली वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो चुका था, जो कि नहीं होना चाहिए। तो ऑब्वियसली ट्रांसप्लांटेशन के एक साल बाद ही कैसे ट्रांसप्लांटेड हेयर झड़ गए, तो वहाँ पे एक रीज़न हो सकता है कि इनके जो एक्सट्रैक्शन हुआ हो वो सेफ जोन से ना हुआ हो। ऑब्वियसली अगर सेफ जोन से ग्राफ्ट्स निकाले जाते तो कम से कम 90% हेयर तो सर्वाइव करते, लेकिन इनकी डेंसिटी तो ऑलमोस्ट आधी हो चुकी थी फ्रंटल एरिया की भी। तो वहाँ पे एक मेजर ये रीज़न था जिस वजह से मैं इस ट्रांसप्लांटेशन को फेल ट्रांसप्लांटेशन कहूँगा। ये मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है। अब आपका जो ओपिनियन है आप नीचे कमेंट में बताओगे, ज़रूर कमेंट में बताना यस या नो करके आपको क्या लगता है। मैं आपके कमेंट सारे के सारे पढ़ने वाला हूँ इस वीडियो के, तो ज़रूर अपने जो आपका ओपिनियन होगा नीचे कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा।
सो गाइस, ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है और आप भी हमारी वीडियोस ऐसी देखना चाहते हो तो अभी के अभी हमारी वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल में आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में बहुत सारी ऐसी वीडियोस लाने वाले हैं जिनकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपके फ़ोन में पहुंच जाएगी।